इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Aston Villa versus Chelsea के बीच। मैच का वेन्यू होगा विला पार्क। रात में 11 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों बात करें चेल्सी की, आप जानते होंगे प्रीमियर लीग का one of the best club ये माना जाता है। इनका मैच है एस्टन विला से, जो एक अच्छी मिड टेबल साइड है प्रीमियर लीग में। फिलहाल चेल्सी तो इस season one of the favourites है प्रीमियर लीग टाइटल जीतने के लिए। अभी ये टॉप थ्री पोजीशन में 18 मैचेस में इनके 38 पॉइंट है, जिसमें 18 मैचेस में इनकी 11 विक्ट्रीज हैं, 5 ड्रॉज हैं, सिर्फ दो इनकी लॉसेस हैं। बहुत अच्छे 39 गोल मारे हैं, 12 ही गोल इन्होंने कंसीड किए हैं। अभी रिसेंटली दो तीन मैचेस चेल्सी के उतने अप टू the mark नहीं गए, उन्होंने ड्रॉज ज़्यादा खेले बीच में, जिस वजह से क्या है ना, मैन सिटी, लिवरपूल और चेल्सी के बीच में थोड़ा सा पॉइंट्स का गैप आ चुका है और चेल्सी श्योरली आज जीतना चाहेगी, जिससे कि ये गैप और नैरो हो सके। तो चेल्सी के लिए एक इंपॉर्टेंट मैच है अगर उनको यहाँ पे टॉप ऑफ the table की रेस में बने रहना है। इनका मैच एस्टन विला से टेंथ पोजीशन में, सत्रह में बाईस इनके पॉइंट हैं, सत्रह मैचेस में सात विक्ट्रीज हैं, एक ड्रॉज हैं, नौ लॉसेज हैं, अच्छे तेईस गोल मारे, पच्चीस गोल इन्होंने कंसीड किया है, यानी एक डिसेंट परफॉर्मेंस ये साइड कर रही है। खासतौर पे जब से इनके मैनेजर चेंज हुए हैं, इनके न्यू मैनेजर है स्टीवन जेरार्ड, जो एक लिवरपूल लीजेंड है। जब से जेरार्ड आए हैं तब से इनके परफॉर्मेंसेज में काफ़ी ज़्यादा सुधार देखने को मिला है। रिसेंट फॉर्म में आपको दिखाता हूँ तो एस्टन विला के लास्ट तीन मैचेस आप देखेंगे, टू वन से इन्होंने लेस्टर को हराया, उसके बाद लिवरपूल ने इनको एक नैरो वन नील विक्ट्री यानी कि नैरो मार्जिन से हराया। पिछले मैच में इन्होंने नॉरिच को टू नील से हराया। तो रिसेंट फॉर्म इनकी अच्छी है, बड़ी साइड से हारे जरूर है, लेकिन दो अपने लेवल की साइड्स को इन्होंने ईजिली हरा दिया है। बात करें चेल्सी की रिसेंट फॉर्म की, तो थ्री टू से इन्होंने लीड्स को हराया था प्रीमियर लीग में। उसके बाद इन्होंने जो मैचेस जीतने चाहिए थे वो ड्रॉ करा बैठे, यानी कि ड्रॉस को विक्ट्रीज में नहीं कन्वर्ट कर पाए। वन वन ड्रॉ एवर्टन और गोललेस ड्रॉ वुल्स। पिछला मैच ऑल्दो एक कप मैच है, इसमें इन्होंने ब्रेंटफोर्ड को हराया और इस मैच में ब्रेंटफोर्ड को हरा के यहाँ पे आ रहे हैं। मैं बहुत ज़्यादा खराब फॉर्म नहीं कहूँगा चेल्सी की, बट जनरली चेल्सी जैसे स्टैंडर्ड की साइड से हम एज्यूम करते हैं कि मैक्सिमम मैचेस वो जीते, जो वो लास्ट दो तीन मैचेस में नहीं कर पाए, ड्रॉस को विक्ट्री में कन्वर्ट नहीं कर पाए। फिलहाल इस मैच में ऑब्वियसली चेल्सी एक फेवरेट टीम होने वाली है। स्मॉल लीग में हम चेल्सी को ही फेवर करके अपनी टीम बनाएंगे, बट यहाँ पे हम एस्टन विला को पूरी तरह से रूल आउट नहीं कर सकते। एक तो ये अपने घर में खेल रही है, दूसरा ये चेल्सी को हराने में भी केपेबल है और ये ड्रॉ भी करवा सकते हैं, मतलब एस्टन विला को हम इजीली यहाँ पे हल्के में नहीं ले सकते। तो ग्रैंड लीग में श्योरली आप मैक्सिमम कॉम्बिनेशन तो चेल्सी फेवर के लिए जाना, बट कुछ कॉम्बिनेशन आप एस्टन विला फेवर के भी ले जाना ग्रैंड लीग में, because Aston villa यहाँ पे एक अपसेट प्रोड्यूस कर सकते हैं। और खासतौर पे चेल्सी के कुछ मेन प्लेयर्स कोविड के कारण नहीं खेल रहे हैं, इस वजह से भी उनकी फॉर्म में असर देखने को मिला है। फिलहाल हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले फेवरेट्स चेल्सी की बात करते हैं, तो ये फेवरेट्स हैं, इनके हम मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे स्मॉल लीग में, यानी कि सेवन, और अपोनेंट के पिक करेंगे सिर्फ फोर प्लेयर। तो चेल्सी के लिए चिलवेल बाहर है, हावर्ट्स और वर्नर डाउटफुल है, इनके अलावा भी कुछ बड़े प्लेयर डाउटफुल है। मुझे पूरी तरह से टीम न्यूज़ नहीं मिल पाई है because आजकल क्या चल रहा है, इतना कोविड फैला हुआ है वहाँ पे इंग्लैंड में, तो इस वजह से लास्ट मोमेंट में कई प्लेयर्स तो ऐसे हैं वो बाहर हो जाने हैं, तो इस वजह से अभी के लिए यही न्यूज़ मिल पाई है। यहाँ पे हो सकता है कुछ और मेन प्लेयर्स भी बाहर हो। तो इनकी इलेवन देखते हैं। मेंडी इनके गोलकीपर होने वाले हैं, थ्री इन द बैक में खेलेंगे चालोबा, थियागो सिल्वा और रूडिगर इनके तीन सेंटर बैक्स हैं, और जेम्स और अलोंसो इनके दो विंग बैक्स हैं, यानी कि ये पांचों प्लेयर Dream11 में डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड हैं। अब किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, ऑब्वियसली मैं चेल्सी को करूंगा, तो इन पांच में मैं आपको सजेस्ट करूंगा मिनिमम तीन तो आप श्योरली पिक कीजिए, आप चारों भी पिक कर सकते हैं। किसी को लग रहा है एक नैरो वन नील चेल्सी विक्ट्री होगी, कंफर्म क्लीन शीट आएगी, वो पांचों भी पिक कर सकता है, बट ज़्यादा सेफ रहेगा हम तीन या चार इनके डिफेंडर पिक करें और दो या तीन इनके अटैकर्स पिक करें। फिलहाल इनके दोनों विंग बैक्स मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे। इवन रीस जेम्स तो इतनी बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं इस सीजन, ये चार गोल पांच असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, बहुत बहुत अटैकिंग फुटबॉल खेल रहे हैं और डिफेंसिव वर्क भी कर रहे हैं और एक्स्ट्रा क्लीन शीट होने में बीस पॉइंट उनके भी देंगे। तो Reece James red hot form में, इवन आप स्मॉल लीग में इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। अलोंसो भी अच्छा कर रहे हैं, लेफ्ट बैक पोजीशन से कभी भी गोल असिस्ट कर देते हैं, फ्री किक भी लेते हैं, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, तो ये दोनों अभी के लिए मेरी टॉप टू चॉइस रहने वाले हैं। थर्ड चॉइस मेरी थियागो सिल्वा रहेंगे, सॉरी रूडिगर रहेंगे, हेडर्स में अच्छे हैं, सिलेक्शन अच्छा है, डिफेंसिव वर्क करते हैं। फोर्थ में जाऊंगा थियागो सिल्वा के साथ, जिन्होंने रिसेंटली बहुत अच्छे परफॉर्मेंसेस पुट इन किए हैं और ये भी हेडर्स में बहुत बहुत सॉलिड हैं। ऑल्दो चालोबा भी अच्छे हैं, बट आप सब तो पिक नहीं कर सकते, तो किसी एक को सेक्रीफाइस करना है। अगर मेरे को चार डिफेंडर पिक करके एक सेक्रीफाइस करना है तो वो चालोबा होगा। अगर मैं तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ तो मे बी मैं थियागो सिल्वा को भी सेक्रीफाइस करूँ। आप थियागो सिल्वा को रूडिगर से ऊपर पिक कर सकते हैं। फिलहाल जेम्स और अलोंसो को मेरे अकॉर्डिंग आपको किसी भी टीम में ड्रॉप नहीं करना चाहिए। अब कांटे और जॉर्जिनियो दो सेंट्रल या डिफेंसिव मिडफील्डर्स आप कह लीजिए, जॉर्जिनियो मस्ट पिक रहेंगे क्योंकि आप जानते ही हैं ये चेल्सी के फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकन है, तो वैसे ही हम पेनल्टी वाले प्लेयर को ड्रॉप नहीं करते और ये विदाउट गोल असिस्ट भी अच्छे खासे बीस से पच्चीस सेव पॉइंट हर मैच में देते हैं, पासिंग, टैकलिंग, इंटरसेप्शन एबिलिटी से और चांस वगैरह भी क्रिएट भी करते हैं। तो जॉर्जिनियो खेले हंड्रेड परसेंट मैं इनको पिक करने वाला हूँ। कांटे प्लेयर अच्छे हैं, अगर आपको मिडफील्ड में एक और सेफ रिलायबल प्लेयर चाहिए जो 20-25 पॉइंट वाला प्लेयर जो आपको विदाउट गोल असिस्ट 20-25 सेफ पॉइंट दे दे, वो कांटे हो सकते हैं। तो कांटे में भी एक मिडफील्ड में एक और सेफ ऑप्शन आपके लिए रह सकते हैं। टैकलिंग इंटरसेप्शन बहुत ज़्यादा करते हैं, ऑल्दो कभी कभी बीच में रैंडम गोल असिस्ट भी इनका आ जाता है। मैं मस्ट पिक जॉर्जिनियो को कह रहा हूँ, बट कांटे एक ऑप्शन हो सकते हैं। हडसन ओडोई प्लेयर अच्छा है, बट अभी के लिए ग्रैंड लीग में ट्राई करना, बिकॉज बहुत सारे अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं तो सब पिक नहीं कर सकते। कभी मतलब स्टार्टिंग ऑफ द सीजन में इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा था, लास्ट एक दो मैचेस अच्छे नहीं गए, बट स्टिल एक जीएल पिक। माउंट बहुत बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, इवन पिछले पांच प्रीमियर लीग मैचेस में इनमें चार में स्कोर किया है, एक वुल्स वाले को छोड़ दे तो बाकी चार मैचेस में स्कोर किया, तो इतनी अच्छी फॉर्म में ऑलरेडी चेल्सी के टॉप स्कोरर है सात गोल के साथ, चार इनके असिस्ट भी हैं। तो माउंट एक safe captain vice captaincy option रहेंगे इस मैच में अगर आप चेल्सी को फेवर कर रहे हैं। अब एक प्लेयर जिन पे मैं इस मैच में पॉइंट ले सकता हूँ वो है प्यूलिसिच। वैसे तो ये पोजीशन का श्योर नहीं है, यहाँ पे ऐसा हो सकता है प्यूलिसिच हडसन ओडोई वाली अटैकिंग मिडफील्ड पोजीशन में खेले और यहाँ पे लुकाकू खेले या हावर्ड स्वीट है वो खेले या वर्नर खेले, कोई भी खेल सकता है, जीएस खेल सकते हैं, तो ये वाली पोजीशन में कुछ भी नहीं कह सकता। बट अभी बहुत सारी जो इंग्लैंड की वेबसाइट्स है वो यहाँ पे बता रही हैं कि प्यूलिसिच को एक बार स्टार्ट मिलेगा, तो प्यूलिसिच ऑल्दो गोल असिस्ट नहीं है उतने पॉइंट नहीं देंगे, बट मैं इन पे पॉइंट लूंगा बिकॉज मैं इनके लास्ट दो तीन मैचेस में एक फुटवर्क देख रहा हूँ, बहुत सॉलिड मुझे लगा है। एक ब्रेंटफोर्ड वाले मैच में इन्होंने पेनाल्टी अर्न की थी, एक तो ट्रिक्स एंड टर्न्स इतनी करते हैं, पेस इतनी है कि कभी भी पेनाल्टी जिता सकते हैं आपको। दूसरा एक दो बार ये वुल्स वाले मैच में भी गोल मारने के क्लोज आए, कहीं ना कहीं फिनिशिंग में लैग करा, एक बार क्रॉस बार में लगा, तो मुझे लास्ट कुछ मैचेस से काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं, इन फॉर्म में टच में नजर आ रहे हैं। बस it's just a matter of time ही इनका गोल असिस्ट भी आ जाए, तो अभी गले मैं एक पॉइंट लूंगा पुलिसिच में इस मैच के, बट आपको सेफ जाना है, इनको हटाना, सीधे सीधे कांटे भी कर लेना, बिकॉज अगर इनमें और कांटे दोनों में गोल असिस्ट नहीं आया तो कांटे इनके कंपैरिजन में ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं। बाकी अगर लुकाकू खेलते हैं वो तो फिर मस्ट पिक रहेंगे, वर्ल्ड के बेस्ट स्ट्राइकर में काउंट रहते हैं, बट थोड़ा इंजरी के कारण उनकी फॉर्म इतनी अच्छी नहीं चल रही है। तो ये चेल्सी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। Must pick player James, Alonso, Jorginho और माउंट, ये चारों आपके मस्ट पिक रहनी चाहिए, एक बेस्ट ये चारों का ही बनेगा। Fifth Rudiger, then maybe six Thiago Silva, या अगर आप थ्री फोर का कॉम्बिनेशन ले आ रहे हैं तो कांटे पुलिसिच आप दोनों को पिक कर सकते हैं, नहीं तो कांटे पुलिसिच में आप किसी एक को पिक कर सकते हैं अगर आप चार डिफेंडर पिक कर रहे हैं। बाकी ये अभी तक के इनके सीजन के स्टेट हैं प्रीमियर लीग के। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं एस्टन विला की, तो इनके लिए एलगाजी, बेली, ब्रेटन ट्रियोरे, स्टीन, नकम्बा, सांसोन इतने प्लेयर बाहर हैं और मेन बात बताता हूँ, आयरनी देखिए, जो इनके मैनेजर है स्टीवन जेरार्ड, उनको खुद कोविड हुआ है, वो खुद इस मैच में टच लाइन में नहीं होंगे, वो दूर से यहाँ पे मैसेज वगैरह करके बात करेंगे अपने जो सेकंड मैनेजर है उनसे। तो देखते हैं इनकी इलेवन। इमिलियानो मार्टिनेज इनके गोलकीपर होने वाले, बहुत बहुत अच्छे शॉट स्टॉपर हैं, अर्जेंटीना नेशनल टीम के भी नंबर वन गोलकीपर हैं, इनको मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। चार इनके डिफेंडर हैं, मैटी कैश, कौनसा, मिंग्स और टारगेट। अब इनके डिफेंस में बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन है, बट सामने है चेल्सी। अगर इनके लेवल की कोई टीम होती है, इनसे वीक टीम होती है, मैं श्योरली इनके मैक्सिमम डिफेंडर पिक करता, लेकिन अभी के लिए चेल्सी फेवरेट्स हैं और वो पोजीशन भी डोमिनेट करेंगे, तो मैं उनके ही मैक्सिमम डिफेंडर पिक करूंगा। मैं यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा एक ही डिफेंडर पिक करूंगा, बिकॉज तीन या चार डिफेंडर मैं चेल्सी के पिक करने वाला हूँ। तो फिलहाल इनके जो दोनों सेंटर बैक है ना, कौनसा और मिंग्स, ये दोनों उतने डिफेंसिव पॉइंट वैसे नहीं देते, लेकिन ये दोनों कभी भी रैंडम हेडेड गोल लगा सकते हैं। तो ग्रैंड लीग पिक आपके लिए हो गए, लेकिन अभी के लिए अगर मेरे को इनके डिफेंस से किसी को चूज करना हो, मैं मैटी कैश या मैं टारगेट में किसी एक के साथ जाऊंगा। ये दोनों ही डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं, दोनों ही अटैकिंग वर्क करते हैं। ऑल्दो कैश थोड़े ज़्यादा कंसिस्टेंट है, इस वजह से मैं इनको ऊपर चूज करूंगा टारगेट के, बट टारगेट भी दोस्तों असिस्ट वगैरह करने में केपेबल है, तो यहाँ पे आप अपना फिफ्टी फिफ्टी कॉल ले सकते हैं। कैश टारगेट आपको किसको चूज करना है, या आपको लग रहा कौन सा मिंग्स में कोई हेडेड गोल मारेगा, तो आप इनमें से किसी एक को चूज कर सकते हैं, नहीं तो ग्रैंड लीग में एक एस्टन विला कॉम्बिनेशन वाली टीम में इन चारों को आप पिक कर सकते हैं। डगलस लुइस डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, ठीक ठाक प्लेयर हैं, बीस बाईस सेव पॉइंट आपको दे सकते हैं, एक ऑप्शन हो सकते हैं, मैं मस्ट पिक नहीं कह रहा हूँ, बट मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक रहेंगे जॉन मैगिन। मैगिन एक ऐसा प्लेयर है जो हर मैच में अच्छे डिफेंसिव कॉन्ट्रीब्यूशन भी करता है और ऑफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी करता है, यानी कि चांस वगैरह क्रिएट भी करता है, और इनके पास वो एक्स फैक्टर है जिससे रैंडम गोल असिस्ट भी कर देते हैं बीच बीच में। तीन गोल दो असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, सिलेक्शन भी आई है, तो मिडफील्ड में मेरे अकॉर्डिंग जॉन मैगिन एक मस्ट पिक प्लेयर आपके लिए रहने चाहिए। रैमसी रिसेंट कुछ मैचेस में ये प्लेयर ने अच्छा किया है, ये रैंडम गोल्स भी मारा है, तो एक पॉइंट लेना है एक प्लेयर पे, रैमसी पे पॉइंट ले सकते हैं, कॉर्नर रैमसी इनका नाम है। ऑल्दो मैं सेफ ऑप्शन नहीं कहूंगा, रिकमेंड नहीं करूंगा स्मॉल लीग में, लेकिन अगर आप रिस्क टेकर है, पॉइंट टेकर हैं, तो मिडफील्ड में इन पे पॉइंट ले सकते हैं। अब Ashley Young former Manchester United player है, यहाँ आए उतना ज़्यादा खास नहीं कर पा रहे, फैंटेसी वाइज भी कुछ नहीं किया और हर मैच में मोस्टली मैचेस में जल्दी सब्स्टिट्यूट होते हैं, तो अभी के लिए इग्नोर कर रहा हूँ क्योंकि हमारे पास ज़्यादा ऑप्शंस लेने को बचे नहीं है, सिर्फ चार ही प्लेयर पिक करने हैं, तो यंग ग्रैंड लीग में ट्राई करना। ओली वॉटकिंस मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक रहेंगे, इस टीम का टेलिस्मैन एक तरीके से कह लीजिए ये, और डेनिंग्स पांच गोल एक असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं, और अगर आप एज्यूम कर रहे हैं ना विला इस मैच में स्कोर करेगी तो मैक्सिमम चांसेस ये है ओली वॉटकिंस का उसमें कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूशन होगा, तो अभी के लिए वॉटकिंस मैं मस्ट पिक कह रहा हूँ। और अगर इंग्स स्टार्ट नहीं करते हैं तो हाई चांसेस है, और एलगाजी भी नहीं करते तो पेनाल्टीज भी ये ले सकते हैं, तो वॉटकिंस इंपॉर्टेंट होंगे, सिलेक्शन भी आई है, बट अगर आपको लग रहा है फ्लॉप जाएंगे इनको पिक मत करना, बिकॉज विदाउट गोल असिस्ट ये उतने पॉइंट नहीं देते। बुएंडिया एक और अच्छे प्लेयर है, बट अभी के लिए मेरे पास बहुत बहुत अच्छे ऑप्शन है, इनसे पिक नहीं कर रहा हूँ, लेकिन बुएंडिया भी एक गोल थ्रेट है, ये भी गोल असिस्ट कर सकते हैं, बहुत चांस वगैरह क्रिएट भी करते हैं, तो एक ऑप्शन हो सकते हैं, बिल्कुल ही रूल आउट भी नहीं कर रहा हूँ, पिक भी नहीं कर रहा हूँ, बट एक ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। तो ये एस्टन विला की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। Must pick player Emiliano Martinez must pick है, मेरे अकॉर्डिंग कैश टारगेट में आपको किसी एक को पिक करना चाहिए। जॉन मैकगिन मस्ट पिक है, वॉटकिंस, मैं इनको भी अभी के लिए मस्ट पिक कर रहा हूँ, बट अगर आपको लग रहा है गोल असिस्ट नहीं आएगा पिक मत करना। बाकी डगलस लुइस, बुएंडिया जैसे प्लेयर एक ऑप्शन आपके लिए हो सकते हैं। फिलहाल ये अभी तक के इनके इस सीजन के स्टेट हैं प्रीमियर लीग के। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक वन नील या एक टू वन चेल्सी विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ, या एक मैं वन वन ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ। ऑल्दो मैं यहाँ पे चेल्सी को फेवर करके अपनी मैंने डेमो टीम बनाई है, तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। Goalkeeper Emiliano Martinez Aston Villa के हैं, चार चेल्सी के डिफेंडर हैं, प्लस मैंने मैटी कैश लिया, आप इनके प्लेस में टारगेट ले सकते हैं, कॉल आपका है। जॉर्जिनियो, माउंट और मेरे पॉइंट के पुलिसिच, आपको लग रहा फ्लॉप जाएंगे, हटा के सीधे सीधे मिडफील्ड में कांटे पिक कर लीजिए, या चेल्सी का आप एक्स्ट्रा डिफेंडर पिक कर लीजिए अगर आप कैश पिक नहीं करते। यहाँ मैकगिन लिए और वॉटकिंस लिए, जिसको लग रहा है वॉटकिंस फ्लॉप जाएंगे वॉटकिंस हटाइए, डगलस लुइस या एमी बुएंडिया में किसी एक को पिक कर लीजिए। फिलहाल कैप्टन वाइस कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन रहेंगे माउंट, जेम्स और जॉर्जिनियो। अगर आप पुलिसिच पिक कर रहे हैं तो आप एज्यूम कर रहे हैं गोल असिस्ट करेंगे, तो पंट टेकर पुलिसिच को भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकता है। अगर आपको लग रहा है अपोनेंट मारेगा, वॉटकिंस को भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो फिलहाल ये डेमो रफ टीम थी, जो भी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद Telegram Channel में अपडेट हो जाएगी, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।